हेलो गाइस, तो आज हम देखेंगे bsc 3rdyear chemistry के अंतर्गत Inorganic Chemistry paper second के मोस्ट इंपॉर्टेंट MCQs यानी कि मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन। तो गाइस ये जो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होते हैं वो वन मार्क्स के लिए पूछे जाते हैं। तो ये जो वीडियो है ये bsc 3rd year math और बायो दोनों के स्टूडेंट के लिए हेल्पफुल होने वाला है। टोटल मैं आपको गाइस साठ से सत्तर MCQs बताऊंगी जो कि वेरी इंपॉर्टेंट होंगे। इससे पहले मैंने आपको पेपर फर्स्ट के Physical Chemistry के इंपॉर्टेंट MCQs दे दिए थे जो कि डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिए, तो आप वहां से चेक कर सकते हैं। आज हम देखेंगे पेपर सेकंड जो कि आपकी Inorganic Chemistry होती है उसके सारे MCQs। तो चलिए गाइज स्टार्ट करते हैं। Once again welcome back my YouTube channel botanyadda में आप सभी का स्वागत है। सो, सबसे पहले आपकी जो Inorganic Chemistry है उसमें आपका जो चैप्टर फर्स्ट है वो है hard and soft acid and base. तो इसके अंतर्गत आपको एक सारणी दी होगी जिसमें आपको soft acid, hard acid, soft base, hard base ये सभी दिए होंगे एक सारणी के रूप में। तो आपको उन सभी को याद करना है। क्वेश्चन ऐसे पूछा जाता है कि निम्नलिखित में से कौन सा हार्ड एसिड है, निम्नलिखित में से कौन सा हार्ड बेस है, कौन सा मृदु अम्ल है, कौन सा मृदु क्षार है, कौन सा कठोर अम्ल है, कौन सा कठोर क्षार है। तो इस टाइप से एक क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट आता ही है। तो गाइज आपकी जो बुक है उसमें दी होगी सारणी, उसको आपको याद करना है और फिर आपसे आसानी से ये मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन बन जाएंगे। देखिए मैं बताती हूँ आपको। सबसे पहला है निम्नलिखित में से कठोर अम्ल है। तो यदि आप सारणी से याद कर लेंगे hard acid, hard base, soft acid, soft base, तो आप आसानी से आंसर आपको मिल जाएगा। तो इसका आंसर है एन ए प्लस। इसके बाद है निम्नलिखित में से कठोर क्षार है, तो इसका आंसर है ओ एच माइनस। इतना तो गाइज आपको पता ही होता है कि जो क्षार यानी कि बेस होते हैं उन पर नेगेटिव चार्ज होता है और जो एसिड होते हैं उन पर पॉजिटिव चार्ज होता है। इसको देखकर आप क्लियर कर सकते हैं कि जिन पर पॉजिटिव चार्ज है या तो फिर वो कठोर अम्ल होंगे या तो फिर वो मृदु अम्ल होंगे, और जिन पर नेगेटिव चार्ज होगा उनसे आप समझ जाना कि या तो फिर ये कठोर क्षार हैं या फिर ये मृदु क्षार हैं। ठीक है, तो इस टाइप से आपको छोटी-छोटी टिप्स को फॉलो करके उस सारणी को याद करना है। एक कोटि हंड्रेड परसेंट पूछा जाता है। इसके बाद है निम्नलिखित में से मृदु अम्ल है, तो आई प्लस जो होता है वो मृदु अम्ल होता है। और इसके बाद है निम्नलिखित में से मृदु क्षार है, तो सी एन माइनस मृदु क्षार है। ठीक है, नेक्स्ट है सामान्यतः मनुष्य के लिए हानिकारक या टॉक्सिक है, तो जो मनुष्य के लिए हानिकारक होते हैं वो, वो मृदु अम्ल तथा धातु आयन होते हैं।
इसके बाद है हैलाइड क्षारकों की कठोरता का क्रम होता है। तो जो क्षारक होते हैं हैलाइड क्षारक, उनकी कठोरता का क्रम होता है फ्लोरीन, फिर उसके बाद क्लोरीन, उसके बाद ब्रोमीन, देन आयोडीन। ठीक है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन, आयोडीन, ये जो क्रम होता है ये हैलाइड क्षारकों की कठोरता का क्रम होता है। इसके बाद है स्थायी संकुल बनाता है। स्थायी संकुल जो होता है वो ए जी आई टू आयन बनाता है। नेक्स्ट है अकार्बनिक रबर है। अकार्बनिक रबर है पॉलीफास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड। सिलिकॉन्स होते हैं, सिलिकॉन्स कार्ब सिलिकॉन बहुलक होते हैं। उसके बाद है सिलिकॉन किसके प्रति निष्क्रिय होते हैं? तो सिलिकॉन जो होते हैं वो दुर्बल अम्ल, दुर्बल क्षार, लवण विलयन, इन सभी के प्रति सिलिकॉन्स निष्क्रिय होते हैं। ठीक है, उच्च ताप तथा उच्च गति पर कार्यरत वॉल वेयरिंग में स्नेहक का कार्य करता है। तो इसका आंसर है सिलिकॉन ग्रीस। नेक्स्ट है तापरोधी वस्त्र बनाने में प्रयुक्त होता है। तो जो तापरोधी जो क्लॉथ्स होते हैं उनको बनाने में फास्फोनाइट्रिलिक हैलाइड जो होता है वो यूज होता है। नेक्स्ट है फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड की प्रकृति होती है। तो इसकी प्रकृति क्षारीय होती है। फास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड है, तो इसका आंसर है फास्फाजीन्स। देन फॉस्फॉर्म है, तो फॉस्फॉर्म जो होता है वो N three P three N H three. उसके बाद है पॉलीफास्फोनाइट्रिलिक क्लोराइड की मूल इकाई है, तो इसका आंसर है N P C L two. Next है डेल्टा टी और डेल्टा ज़ीरो में संबंध होता है, तो इसका आंसर है delta T equal four upon nine delta zero. उसके बाद है किस वैज्ञानिक ने क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत का उपयोग धातु लिगैंड बंध की प्रकृति समझाने में सर्वप्रथम किया? तो इसका आंसर है ऑर्गल। नेक्स्ट है क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत के अनुसार लिगैंड हैं, तो जो क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत होता है उसके अनुसार लिगैंड बिंदु आवेश होते हैं। उसके बाद है C O N H three whole six three positive में अयुग्मित इलेक्ट्रॉन होते हैं, तो इसका आंसर है धनायन। उसके बाद एक क्रिस्टल क्षेत्र सिद्धांत के अनुसार धातु लिगैंड बंध हैं, तो इसका आंसर है पूर्ण आयनिक। नेक्स्ट है सर्वप्रथम सी एफ एस ई वाली ज्यामिति होती है, तो समतल वर्गाकार जो ज्यामिति होती है वो सी एफ एस ई वाली ज्यामिति होती है। उसके बाद है निम्नलिखित में से कौन सा उच्च चक्रण संकुल होता है? तो उच्च चक्रण जो संकुल होता है वो C O F six three minus होता है। नेक्स्ट है समतल वर्गाकार ज्यामिति में ऊर्जा तल होते हैं, तो समतल वर्गाकार ज्यामिति जो होती है उसमें ऊर्जा के तल चार होते हैं। नेक्स्ट है स्पेक्ट्रो रासायनिक श्रेणी में प्रबलतम लिगैंड होता है, इसका आंसर है सी ओ।
आयुग्मित इलेक्ट्रॉन संख्या से चुंबकीय आघूर्ण का मान निकालने का सूत्र है root N N plus two. उसके बाद है C O N H three whole six three positive संकुल है, तो ये जो संकुल होता है ये अक्रिय संकुल होता है। सी एफ एस ई का मान कम होने पर सक्रियण ऊर्जा का मान बढ़ता है। निम्नतम स्थायित्व रखने वाला संकुल होता है C U N H three whole four two plus. सही संबंध है delta G naught equal minus R T I N beta N. इसके बाद है सबसे कम विषम प्रभाव या ट्रांस इफेक्ट रखने वाला समूह है, तो इसका आंसर है एच टू ओ। नेक्स्ट है समतल वर्गाकार संकुलों में प्रतिस्थापन क्रियाविधि है, तो इसका आंसर है एस एन स्क्वायर। सामान्यतः वर्गाकार संकुल बनाने वाला इलेक्ट्रॉनिक विन्यास है, तो इसका आंसर है डी एट। नेक्स्ट है एल इक्वल टू के लिए पद संकेत हैं, तो इसका आंसर है डी। बहुलता ज्ञात करने का सूत्र होता है, तो इसका जो सूत्र होता है वो होता है two S plus one. F E three O four है, तो F E three O four जो होता है वो फेरी चुंबकीय होता है। नेक्स्ट है जस्ता है, तो जस्ता जो होता है वो प्रतिचुंबकीय होता है। क्यूरी नियम है, तो इसका आंसर है एक्स समानुपाती वन अपॉन टी। नेक्स्ट है एम एन ओ होता है, तो एम एन ओ जो होता है वो प्रतिलोह चुंबकीय होता है। पी स्क्वायर के लिए कुल जे के मान होंगे, तो पी स्क्वायर के लिए कुल जे के मान फोर होते हैं। विषमांगी चुंबकीय क्षेत्र में सुग्राहिता मापने की विधि होती है, तो जो सुग्राहिता मापने की विधि होती है वो क्यूरी विधि होती है, अधिकतर एग्जाम में पूछा जाता है। अनुचुंबकीय पदार्थ हैं, ऑक्सीजन जो होता है वो अनुचुंबकीय पदार्थ होता है। नेक्स्ट है आणविक विलोपन गुणांक ई तथा ए में संबंध होता है, तो इसका जो संबंध है वो होता है E equal A upon C L. Next है डी डी संक्रमण होता है, तो जो डी डी संक्रमण है वो धातु धातु संक्रमण होता है। वेरी इंपॉर्टेंट MCQs है गाइस। लापोर्ट वरण नियम के अनुसार वर्जित संक्रमण होता है, तो लापोर्ट का जो वरण नियम है उसके अनुसार डी डी का जो संक्रमण होता है वो वर्जित संक्रमण होता है। नेक्स्ट है T I H two O whole six three plus ion का रंग होता है, तो ये जो संकुल आयन है इसका रंग पर्पल कलर का होता है। प्रबलतम लिगेंड है, तो सबसे प्रबलतम लिगेंड सी ओ होता है। डी थ्री के लिए एल एल युग्मन द्वारा प्राप्त एल का मान होता है, तो इसका आंसर है सेवन। नेक्स्ट है डी सिक्स संकुल का उदाहरण होता है, तो डी सिक्स जो संकुल है उसका उदाहरण है F E H two O whole six two plus.
ऑर्गल ऊर्जा स्तर चित्र में एक साथ स्थित विन्यास है, तो इसका आंसर है डी वन और डी सिक्स। जीसस लवण है, जीसस जो लवण होता है उसका फॉर्मूला होता है K P T C L three C two H four. Next है फेरोसिन है, तो फेरोसिन जो होता है वो साइक्लोपेंटाडाइनिल संकुल होता है। उसके बाद है एरोमेटिक लिगेंड है, तो ये जो आपको शो हो रहा है ये एरोमेटिक लिगेंड होता है। उसके बाद है सर्वाधिक मात्रा में मानव शरीर में पाए जाने वाला अकार्बनिक तत्व होता है। मानव शरीर में सबसे ज़्यादा मात्रा में अकार्बनिक जो तत्व होता है वो आयरन पाया जाता है। हिम में उपस्थित एफ ई परमाणु की संख्या होती है, तो इसका आंसर है फोर। नेक्स्ट है हीमोग्लोबिन में उपस्थित प्रोटीन होता है, तो इसका आंसर है ग्लोबिन। मायोग्लोबिन में हिम इकाइयों की संख्या होती है, तो इसका आंसर है वन। मायोग्लोबिन का कार्य होता है, तो मायोग्लोबिन जो होता है उसका कार्य ओ टू का भंडारण होता है। उसके बाद है रक्त में हीमोग्लोबिन की वृद्धि करता है, रक्त में हीमोग्लोबिन की वृद्धि क्लोरोफिल करता है। मानव शरीर के लिए विषाक्त तत्व हैं, तो इसका आंसर है H G, P V, A S इत्यादि। उसके बाद है टू तथा फोर आयन परमाणु रखने वाले प्रोटीन कहलाते हैं, तो इसका आंसर है फेरिडॉक्सिन। नेक्स्ट है साइटोक्रोम है, तो साइटोक्रोम जो होता है वो हिम प्रोटीन होता है। इसके बाद है हीमोसाइनिन में उपस्थित धातु है, तो इसका आंसर है सी यू। एफ ई एस बंध युक्त प्रोटीन होता है, तो इसका आंसर है फेरिडॉक्सिन। नेक्स्ट है विटामिन बी ट्वेल्व में उपस्थित धातु है, तो इसका आंसर है सी ओ। सो ये हो गए आपके BSc 3rd year inorganic chemistry paper second के वेरी इंपॉर्टेंट MCQs. सभी MCQs को आपको प्रॉपरली याद करना है। इसके बाद मैं आपको पेपर थर्ड ऑर्गेनिक chemistry के MCQs दूंगी। So thank you so much for watching guys. Video को लाइक और चैनल को subscribe ज़रूर करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में न्यू टॉपिक के साथ।